पाश्चात्यवादी विचारधारा के अंतर्गत आज हम उत्तर संरचनावाद का अध्ययन करेंगे, जिसे अंग्रेजी में हम कहते हैं post structuralism. इन बिंदुओं के आधार पर हम इस टॉपिक का अध्ययन करेंगे। पहला प्रस्तावना, फिर उत्तर संरचनावाद के उद्भव के कारण, वो कौन से कारण थे जिसके कारण उत्तर संरचनावाद ने जन्म लिया। उत्तर संरचनावादी प्रमुख विद्वान, वो कौन कौन से प्रमुख विद्वान हैं जो उत्तर उत्तर संरचनावाद से जुड़े हुए हैं। उत्तर संरचनावाद में भाषा की केंद्रीय स्थिति, उत्तर संरचनावाद में पाठ की केंद्रीय स्थिति, पाठ मतलब टेक्स्ट। उत्तर संरचनावादी विद्वान पॉल डी मन का मत, अमेरिकी विद्वान एक हुए हैं पॉल डी मन करके, उत्तर संरचनावाद के विषय में उनके क्या विचार हैं। उत्तर संरचनावादी विद्वान देरिदा का मत, जैक देरिदा नाम के एक विद्वान हुए हैं फ्रांस में, जो विखंडनवाद के जनक माने जाते हैं, इनका क्या मत है। उत्तर संरचनावाद और स्त्री पाठ, उत्तर संरचनावाद के आधार पर स्त्री पाठ मतलब एक महिला के दृष्टिकोण से किसी पाठ को पढ़ना। उत्तर संरचनावाद और विखंडनवाद का संबंध, उत्तर संरचनावाद का विखंडनवाद से क्या संबंध है। उत्तर संरचनावाद में लेखक और टेस्ट पाठ का अलगाव, उत्तर संरचनावाद में जो लेखक है और उसके टेस्ट में या उसके द्वारा लिखे गए पाठ में क्या संबंध है, और अंत में उपसंहार। तो इन बिंदुओं के आधार पर हम उत्तर संरचनावाद या post structuralism का अध्ययन करेंगे। नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं प्रस्तावना। उत्तर संरचनावाद शब्द अंग्रेजी के post structuralism का हिंदी अनुवाद है, यह उसके लिए प्रयुक्त होता है। यह संरचनावाद का अगला चरण है। संरचनावाद क्या है अगर यह जानना चाहते हैं तो आप मेरे वीडियो प्ले लिस्ट में जाकर आप वीडियो देख सकते हैं संरचनावाद क्या है। तो यह उत्तर संरचनावाद जो है यह संरचनावाद का अगला चरण है, आगे का भाग है। अर्थात उत्तर संरचनावाद संरचनावाद से आगे की अवधारणा है। दोनों को अलग नहीं किया जा सकता क्योंकि संरचनावाद का अगला चरण उत्तर संरचनावाद है, है ना, दोनों अलग अलग नहीं है। संरचनावाद जहां से समाप्त होती है उसके आगे से उत्तर संरचनावाद शुरू होता है। उत्तर संरचनावाद एक पद्धति भी है और दार्शनिक रूप भी, एक विचारधारा भी है और समालोचना की एक पद्धति भी है। उत्तर संरचनावाद फ्रांस में आठवें दशक में विकसित हुआ।
आठवें दशक में यह विकसित हुआ था फ्रांस में। नौवें दशक के आसपास संरचनावाद का पराभव और उत्तर संरचनावाद का प्रारंभ हो गया था, है ना। नौवें दशक में क्या होता, संरचनावाद पूरी तरह समाप्त हो चुका था और उसकी जगह में जन्म लिया था उत्तर संरचनावाद ने। आज यह बौद्धिक वातावरण का महत्वपूर्ण स्वर है, मतलब पाश्चात्य विचारधारा में यह एक महत्वपूर्ण विचारधारा माना जाता है। यूरोप में इसका गहरा प्रभाव है और भूमंडलीकरण के युग में यह भूमंडलीय अवधारणा बनता जा रहा है। मतलब यूरोप में इसने जन्म लिया है, लेकिन चूंकि ग्लोबलाइजेशन का दौर है, भूमंडलीकरण का दौर है, तो उत्तर संरचनावाद पूरे विश्व में फैल रहा है धीरे धीरे। उत्तर संरचनावाद औद्योगिक उत्तर औद्योगिक युग की उपज है, है ना। औद्योगिक क्रांति हुई थी या औद्योगिक जो युग आया था उसके बाद उत्तर औद्योगिक युग, औद्योगिकरण भी समाप्त हो गया, है ना, औद्योगिक युग भी समाप्त हो गया, उसके बाद जन्म लिया उत्तर औद्योगिक युग, और इसी के कारण उत्तर संरचनावाद ने भी जन्म लिया। संरचनावाद इतिहास, नृतत्व शास्त्र मतलब मानव विज्ञान, एंथ्रोपोलॉजी, मनोविज्ञान, साहित्य आदि पर एक रूपवादी भाषिक दृष्टि थी। मतलब संरचनावाद का संबंध किससे था? इतिहास से था और एंथ्रोपोलॉजी था, एंथ्रोपोलॉजी से था, नृतत्व शास्त्र, मनोविज्ञान से भी था, साहित्य से आदि था, और इनकी समीक्षा की एक दृष्टि थी, एक दृष्टिकोण था। किंतु उत्तर संरचनावाद क्या है? उत्तर आधुनिक समय का उत्पाद है। उत्तर संरचनावाद का संबंध उत्तर आधुनिकता से है, जो विखंडन पर बल देता है। मतलब किसी भी पार्ट को छोटे छोटे हिस्सों में, छोटे छोटे खंडों में बांटकर उनका अध्ययन करना, जिसे कहते हैं विखंडन, इस पर यह बल देता है। उत्तर संरचनावाद के उद्भव के कारण, अब हम देखते हैं कि उत्तर संरचनावाद ने क्यों जन्म लिया, वो कौन सी परिस्थितियां थी जिसके कारण उत्तर संरचनावाद का जन्म हुआ। उत्तर संरचनावादी विचार दृष्टि के उद्भव के कई कारण रहे हैं। इस विचारधारा के उत्पन्न होने के कई कारण रहे हैं, जैसे कि राज सत्ताओं के आगे मानव अधिकारों की मांग, मतलब राजाओं का जो शासन होता था उनके समक्ष मानव अधिकारों की मांग, ह्यूमन राइट्स। अतिशय आधुनिकता से उपकर धर्म एवं चिंतन की शरण, औद्योगिकीकरण का औद्योगिकीकरण के कारण जो अत्यधिक आधुनिकता हो गई थी उससे उब गए थे लोग और इससे उपकर धर्म और चिंतन की शरण ले रहे थे। भूमंडलीकरण और उपभोक्तावादी और उत्तर पूंजीवादी संस्कृति की आधुनिक जकड़बंदी से अकुलाहट, मतलब भूमंडल के कारण, उपभोक्तावादी संस्कृति के कारण और उत्तर पूंजीवाद के कारण लोगों के मन में जो बेचैनी उत्पन्न हुई थी, जो अकुलाहट उत्पन्न हुई थी, और उत्तर आधुनिक स्थितियों को समझना तथा आधुनिकता के केंचुल को उतारने का उपक्रम करना आदि। मतलब आधुनिकता से लोग बुरी तरह त्रस्त हो चुके थे, इतने ज्यादा आधुनिक हो गए थे कि वो परेशान हो गए थे, इसलिए उन्होंने उत्तर संरचनावाद को जन्म दिया। साहित्य संस्कृति के क्षेत्र में उत्तर संरचनावाद ने गहरा असर डाला।
उत्तर संरचनावाद पुरानी चिंतन प्रणाली को खंडित करता है। उत्तर संरचनावाद की स्थापना फ्रांस में हुई थी, है ना। तो इन परिस्थितियों में जब उत्तर आधुनिकता के कारण जो आधुनिकता का जो दौर था उसके कारण लोग बहुत ही ज्यादा व्याकुल हो गए थे, तो चिंतन और धर्म की शरण में जाने लगे थे। इसलिए यह पुरानी चिंतन प्रणाली को ध्वस्त करता है, उसे खंडित करता है और इस प्रकार उत्तर संरचनावाद की स्थापना हुई थी फ्रांस में। उत्तर संरचनावादी प्रमुख विद्वान कौन कौन से विद्वान हैं जो उत्तर संरचनावाद से संबंध रखते हैं? क्लाडे लेविस स्ट्रॉस, ये नृतत्व शास्त्री हैं जिसे एंथ्रोपोलॉजिस्ट कहते हैं। माइकल फूको प्रत्ययवादी चिंतक, प्रत्यय मतलब होता है आइडिया या विचार, आइडियलिस्टिक। रोला बार्थ साहित्यिक समीक्षक, ससुर भाषाविद, कुछ किताबों में सस्यूर भी लिखा रहता है, तो सस्यूर और ससुर दोनों एक ही चीज है। रोमन जैकोबसन, माइकल वाक, नोम चाम्स्की आदि ने उत्तर संरचनावाद की स्थापना में महत्वपूर्ण योगदान किया था। किंतु इनका कोई स्कूल नहीं था, कोई घराना नहीं था, सबका अपना अपना चिंतन था। ये किसी एक किसी घराने से नहीं जुड़े थे, किसी स्कूल से नहीं जुड़े थे, बल्कि सबका अपना अपना चिंतन था, सभी स्वतंत्र थे। बार्थ और फूको आंशिक रूप से संरचनावादी थे। बार्थ और फूको नाम के जो दार्शनिक थे, जो विद्वान थे, वे क्या है, मूल रूप से संरचनावादी ही थे। संरचनावाद भाषा विज्ञान की विशिष्ट प्रणाली है और उत्तर संरचनावाद संरचनावाद का ही उत्तरवर्ती चरण है। संरचनावाद का संबंध भाषा विज्ञान से है और जो उत्तर संरचनावाद है वह संरचनावाद का अगला चरण है। वस्तुतः उत्तर संरचनावाद संरचनावाद की सीमांतों के आगे की स्थिति है, मतलब जहां पर संरचनावाद समाप्त होता है उसी सीमा से आगे उत्तर संरचनावाद जन्म लेता है। लांका ने संरचनावाद की निरंकुशता पर प्रश्न चिन्ह लगाया। लांका नाम के जो विद्वान थे उन्होंने कहा कि संरचनावाद निरंकुश है। उसने कहा कि स्ट्रास का संरचनावाद मनुष्य समाज को मशीन की तरह व्याख्यायित कर रहा है, मतलब नियम कानून के आधार पर मनुष्य के जीवन को की व्याख्या की जा रही थी जो कि मशीनी थी। इस तरह संरचनावाद प्रश्नों के घेरे में आया और सातवें दशक के मध्य में जेकुस दरिदा के speech and phenomena, writing and difference तथा ऑफ ग्रामेटोलॉजी जैसे चिंतन परक लेखन ने संरचनावाद का वर्चस्व कम किया और उत्तर संरचनावाद की स्थापना की। मतलब वास्तव में उत्तर संरचनावाद की स्थापना या जन्म देने का श्रेय मुख्य रूप से किसके लेखन को जाता है? जैक्स दरिदा। इन्होंने तीन चार जो लेख लिखे थे, speech and phenomena, writing and difference तथा ऑफ ग्रामेटोलॉजी, तो इनके लेखों ने संरचनावाद के वर्चस्व को कम कर दिया या लगभग खत्म कर दिया और उत्तर संरचनावाद की स्थापना की।
अमेरिकी विद्वान पॉल डीमन ने उसे और विकसित किया। अमेरिका में एक विद्वान हुए पॉल डीमन, उन्होंने उसे और ज्यादा विकसित रूप में व्याख्या किया, उसका उसे विकसित किया। उत्तर संरचनावाद में भाषा की केंद्रीय स्थिति। उत्तर संरचनावाद में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? भाषा है और भाषा की केंद्रीय स्थिति है। कैसे? संरचनावाद और उत्तर संरचनावाद दोनों भाषा विज्ञान से संबद्ध हैं और भाषा पर ही अपने अपने तरीके से विमर्श करते हैं। संरचनावाद भी भाषा विज्ञान से संबंधित है और उत्तर संरचनावाद भी भाषा विज्ञान से संबंधित है और दोनों अपने अपने तरीके से भाषा की व्याख्या करते हैं, उस पर विचार विमर्श करते हैं। संरचनावाद ने भाषा को एक मॉडल के रूप में प्रस्तुति पर बल था। भाषाई मॉडल ससुर से लेकर फूको, रोलां बार्थ आदि विद्वानों की दृष्टि से भिन्न भिन्न ढंग से व्याख्यायित हुए हैं, किंतु सबका मत है कि इस बिंदु पर अवश्य है कि भाषा या पाठ ही महत्वपूर्ण है और उससे ही भाषागत प्रकार्यों के आधार पर पाठ में निहित सौंदर्य संदेश का उद्घाटन संभव है। मतलब चाहे ससुर हो, चाहे फूको हो, चाहे रोलां बार्थ हो, सभी ने भाषाई मॉडल की विवेचना, विवेचना की है कि भाषा क्या है, है ना, और अपने अपने ढंग से उसकी व्याख्या की है। किंतु उनका मानना यह है कि सबसे महत्वपूर्ण क्या है? भाषा है या फिर पाठ है, जो टेस्ट है, जो लेखक ने लिखा है। और भाषा के जो अलग-अलग फंक्शन है, भाषा के जो अलग-अलग कार्य हैं, उसी के आधार पर किसी पाठ या टेस्ट में निहित सौंदर्य का उद्घाटन किया जा सकता है, उसकी व्याख्या की जा सकती है, उसकी विवेचना की जा सकती है। मतलब भाषा के माध्यम से किसी पाठ की विवेचना की जा सकती है। उत्तर संरचनावाद में भाषा ही केंद्र में है और उत्तर संरचनावाद भी भाषाविद ससुर स्विट्जरलैंड से प्रेरित है। जिस प्रकार संरचनावाद प्रेरित है ससुर से, उसी तरह उत्तर संरचनावाद भी भाषाविद ससुर से प्रेरित है। वस्तुतः संरचनावाद और उत्तर संरचनावाद जैसी अवधारणाओं के मूल में ससुर ही हैं, जो कि महान भाषाविद हुए हैं। उन्होंने भाषा निर्माण तथा बोलने और उसके अनुभावन के संबंध में विस्तार से चर्चा की है। ससुर नाम के जो भाषाविद हुए हैं, उन्होंने भाषा का निर्माण कैसा होता है, भाषा को कैसे बोलते हैं और भाषा को कैसे महसूस करते हैं, उसे समझते हैं, इन सब पर विस्तार से चर्चा की है। अति संक्षेप में उनके भाषा परिपथ को निम्नानुसार समझा जा सकता है कि भाषा का कैसे कार्य करती है, उसको हम इस प्रकार समझ सकते हैं। वक्ता के मस्तिष्क के अमूर्त भाव या विचार जो पहले साइकी या मन मस्तिष्क के स्तर पर हैं, अभिव्यक्ति के लिए वाक प्रतीकों अर्थात ध्वनि प्रतीकों का रूप भाषा का भौतिक रूप धारण करते हैं और ध्वनि तरंगों के माध्यम से श्रोता अपने कानों से उन्हें सुनता है। मतलब भाषा सबसे पहले मनुष्य के मन मस्तिष्क में जन्म लेते हैं और फिर उसे, मतलब पहले मन के स्तर पर रहते हैं, मस्तिष्क के स्तर पर रहते हैं, फिर उसको अभिव्यक्त करने के लिए व्यक्ति उसे बोलता है और जब वह बोलता है तब वह ध्वनि तरंगों के रूप में श्रोता के कानों तक पहुंचता है और श्रोता उन्हें अपने कानों से सुनता है।
इस प्रक्रिया से श्रोता के मन मस्तिष्क, जिसे साइकी या माइंड कहा जाता है, में वक्ता के विचार भाव की मूर्ति इमेज बनती है और वह वक्ता की बात को समझता है अथवा समझने का प्रयास करता है। मतलब वक्ता ने जो कुछ कहा है, जब श्रोता उसको अपने कान से सुनता है तो उसके दिमाग में एक इमेज बनता है, एक प्रतिबिंब बनता है, एक बिंब बनता है और उसी के आधार पर वह वक्ता की बात को समझता है अथवा समझने का प्रयास करता है। सुनने की यह प्रक्रिया प्रारंभ में अमूर्त होती है, तदुपरांत वाक चिन्हों प्रतीकों भाषा का भौतिक पक्ष के द्वारा मूर्तमान होती है। मतलब जब श्रोता किसी बात को सुनता है और उसके बाद वह रिस्पांस देता है, कुछ बोलता है, तो पहले तो समझने की जो प्रक्रिया है, सुनने की प्रक्रिया है, वह अमूर्त होती है, लेकिन बाद में जब श्रोता कुछ बोलता है तो वह क्या है, वह भौतिक रूप से बोलता है, उच्चारण करता है, चिन्हों या प्रतीकों के माध्यम से, वाक चिन्हों या प्रतीकों के माध्यम से उसको मूर्त रूप देता है। जैसे मैं आपको बोल रहा हूं तो यह ध्वनि के द्वारा मेरे जो विचार है, मेरे आइडिया है, मूर्त मूर्त रूप ग्रहण कर रहे हैं, जिसे कि आप सुन रहे हैं, समझ रहे हैं। इसी प्रकार श्रोता अथवा पाठक साहित्य के संदर्भ में समीक्षक वक्ता के मंतव्य संदेश की प्रतिक्रिया इसी प्रक्रिया द्वारा समझ सकता है और अपनी प्रक्रिया दे सकता है। ठीक इसी प्रकार कोई श्रोता है या कोई पाठक है जो किसी पाठ को पढ़ रहा है तो वह पाठ को पहले पढ़ेगा, फिर अपनी प्रतिक्रिया देगा। इसी तरह समीक्षक पहले पाठ को पढ़ेगा, फिर उसे समझेगा, फिर उसकी समीक्षा करेगा, उसकी विवेचना करेगा, आलोचना करेगा और अपनी प्रतिक्रिया देगा। वक्तव्य अथवा लेखन का व्यापार इसी तरह चलता रहता है। मतलब हम चाहे भाषण देते हैं, चाहे आपस में संवाद करते हैं, चाहे हम कुछ लिखते हैं, तो यह जो प्रक्रिया है इसी प्रकार चलती रहती है। समझने की प्रक्रिया, एक्सप्रेस करने की प्रक्रिया। किंतु इसमें दो बातें बहुत महत्वपूर्ण है। यह कम्युनिकेशन है तो इसमें दो बातें बहुत महत्वपूर्ण है। संप्रेषण है, वक्ता का अभिप्राय मतलब मैसेज और मोटिव और श्रोता की समझ, अंडरस्टैंडिंग। आवश्यक नहीं है कि दोनों एक ही हों, क्योंकि यहाँ संप्रेषण कम्युनिकेशन की प्रक्रिया अंतर्निहित है जो अर्थ भेद कर सकती है, अर्थात कहा कुछ जाए और समझा कुछ और जाए। मतलब जैसे कि मैं यह चैप्टर आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, तो मैं कुछ कहना चाह रहा हूं तो मेरा अभिप्राय कुछ और है। हो सकता है कि आप मेरे अभिप्राय को ग्रहण कर लें, आप श्रोता हैं। हो सकता है कि आप जिन बातों को मैं जैसे बोल रहा हूं आप वैसा ही समझ लें, या फिर हो सकता है कुछ बातों को ना समझ पाएं, या हो सकता है कि मैं कुछ और बोल रहा हूं आप कुछ और समझ जाएं। तो ये बात महत्वपूर्ण है। और दूसरी बात कौन सी महत्वपूर्ण है, भाषा समाज समुदाय विशेष के भाषिक प्रतीकों की व्यवस्था होती है जो भिन्न भिन्न समुदायों में भिन्न हो सकते हैं। ऐसी परिस्थितियां ही भाषिक विश्लेषण चाहती हैं। जैसे कोई दक्षिण भारतीय व्यक्ति मेरी बातों को सुन रहा होगा तो उनके जो भाषा की भाषा की जो प्रतीक व्यवस्था है वो अलग है। यदि वह हिंदी से भली भांति परिचित नहीं है तो वह इसे नहीं समझ सकता कि मैं क्या कर रहा हूँ। मतलब प्रत्येक जो भाषिक समाज है उनके अपनी अपनी प्रतीक व्यवस्था होती है। इसीलिए ऐसी परिस्थिति में यह विश्लेषण की मांग करती है कि मेरी बातों को यदि समझना है तो कोई उसे व्याख्या करे उसकी कि मैं क्या कर रहा हूँ।
संरचनावादी भाषिक मॉडल इसी आधारभूत दृष्टि से प्रेरित है, जहां भाषा को स्वतंत्र इकाई मानकर वक्ता, श्रोता अथवा लेखक पाठक के अनुभूति और अभिव्यक्तिगत स्तरों का विश्लेषण विवेचन होता है। तो यह जो संरचनावादी जो मॉडल है इसी बात पर निर्भर करता है कि प्रत्येक भाषाई समाज में वक्ता और श्रोता और लेखक और पाठक की अनुभूति और अभिव्यक्ति के स्तर अलग-अलग होते हैं, क्योंकि उनकी भाषा अलग-अलग होती है, उनके भाषिक प्रतीक अलग-अलग होते हैं, इसीलिए संरचनावाद में इसका विश्लेषण और विवेचन होता है। ससुर इसलिए भाषा के दो स्तरों या तत्वों, परोल अर्थात वचन या उच्चारण भाषा का भौतिक पक्ष और लैंग्वेज भाषा का मनोवैज्ञानिक पक्ष, अनुभूति पक्ष की चर्चा करते हैं। ससुर इसलिए जो महान भाषाविद हुए हैं वो भाषा के दो रूप बताते हैं। एक तो होता है परोल, परोल मतलब होता है उच्चारण या भाषा का भौतिक पक्ष, मूर्त पक्ष, और दूसरा है लैंग्वेज, भाषा का मनोवैज्ञानिक पक्ष, अनुभूति परक पक्ष, जो मन में होता है, है ना। मन में कोई बात जन्म लेती है, फिर उस बात बात को हम अभिव्यक्त करते हैं। जो मन की जो भाषा है वह क्या है, लैंग्वेज है, और जो हमारा उच्चारण है वह क्या है, परोल है। अब ससुर वाक परिपथ की बात करते हैं कि कैसे हम कम्युनिकेट करते हैं। वह भाषा को एक सामाजिक तथ्य मानते हैं कि भाषा एक सामाजिक तथ्य है क्योंकि भाषा समाज में जन्म लेती है। भाषा कैसे रूपायित होती है, कैसे रूपाकार ग्रहण करती है, भाषा कैसे जन्म लेती है, कैसे उसका रूप निर्धारित होता है, कैसे उसका रूप बनता है, इस प्रश्न को वे स्वयं ही उठाते हैं और उत्तर भी स्वयं ही देते हैं। वे लिखते हैं कि जब हम ऐसी भाषा में बोलने वालों को सुनते हैं जिसे हम नहीं जानते, तब हम उस सामाजिक तथ्य की परिधि से बाहर होते हैं जिसे हम अपरिचित हैं। जैसे कि कोई तमिलनाडु का व्यक्ति है और हम तमिल भाषा नहीं समझते हैं, मतलब उस भाषाई समाज की परिधि से हम बाहर हैं। यदि हम समुदाय विशेष के व्यक्तियों के मस्तिष्क में संरक्षित ध्वनि बिंबों प्रतीकों को समझ सकें तो हम उस सामाजिक बंधन को आत्मसात कर सकेंगे जिससे वह भाषा विनिर्मित हुई है। जैसे हम कोई तमिलनाडु गए और हम कचरा सड़क पर फेंक देते हैं, है ना, कचरा हमने सड़क पर फेंका तो वहां बहुत साफ सफाई रहती है, तो कोई तमिलियन व्यक्ति हमारे लिए नाराज होगा, चिल्लाएगा कि आपने यहाँ पर सड़क पर क्यों फेंक दिया। लेकिन हम उस भाषाई समाज से बाहर गए तो हमें समझ में नहीं आएगा कि ये व्यक्ति नाराज हो रहा है। इतना जरूर समझ सकते हैं नाराज हो रहा है, लेकिन क्या कह रहा है वह नहीं समझ सकते। लेकिन यदि हम उनके भाषाई प्रतीकों से परिचित हैं, उन बिंबों से परिचित हैं, तब हमको पता चल जाएगा कि यह तमिल तमिल जो व्यक्ति है वह हम पर नाराज हो रहा है कि हमने कचरा यहाँ पर फेंक दिया है, जिससे हम उस भाषाई समाज की जो विशिष्टता है कि हमको अपने समाज और अपने परिवेश को साफ सुथरा रखना है, उससे परिचित हो सकेंगे और उनके सामाजिक बंधनों को आत्मसात कर सकेंगे। वस्तुतः मतलब हम समझ पाएंगे कि किन परिस्थितियों में उनकी भाषा निर्मित हुई है। वस्तुतः भाषा किसी निश्चित समुदाय के व्यक्तियों के बोलने, समझने और भाषिक अनुशासनों की निर्मित होती है। मतलब भाषा का जन्म कहाँ पर होता है? समाज में होता है, और उस समाज में रहने वाले व्यक्तियों के व्यक्तित्व को वह परिलक्षित करता है, है ना। वह कैसा समाज है, किस प्रकार का समाज है, डिसिप्लिन समाज है, है ना। तो ये भाषा जो है अनुशासन में बंधा होता है, भाषिक अनुशासन में। भाषा व्यक्ति वक्ता के बोलने में अस्तित्व ग्रहण नहीं करती, वरन समूह समुदाय के बोलने समझने के प्रयासों द्वारा निर्मित होती है। मतलब भाषा का जन्म किसी व्यक्तिगत स्तर पर नहीं होता, बल्कि सामाजिक स्तर पर होता है। जिस समुदाय में हम जन्म जन्म लेते हैं, जिस समूह में जन्म लेते हैं, तो वहां पे जो भाषा होती है उसी भाषा का हम प्रयोग करते हैं। तो यह समूह या समुदाय के बोलने समझने के प्रयासों द्वारा निर्मित होती है। मतलब यहाँ पर व्यक्ति महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि समाज अधिक महत्वपूर्ण है। भाषा किसी वक्ता के प्रकार में निहित नहीं होती। मतलब वक्ता का फंक्शन नहीं है कि वक्ता बोलेगा तब भाषा जन्म लेगी। व्यक्ति या वक्ता का भाषा के प्रसंग में बस इतना ही योगदान है कि वह निश्चेष्ट भाव से भाषा विकास प्रक्रिया में संलग्न हो। व्यक्ति की भूमिका सिर्फ इतनी है कि वह उस भाषा का प्रयोक्ता है या उस भाषा को निखारने में, सजाने संवारने में थोड़ी अपनी भूमिका या उसके विकास की प्रक्रिया में अपनी भूमिका का निर्वहन कर सकता है। भाषा सामाजिक तथ्यीकृत होती है, भाषा समाज में जन्म लेती है। उत्तर संरचनावाद में भाषा पर अधिक बल है, इसीलिए उत्तर संरचनावाद ने भाषा पर सर्वाधिक बल दिया है। ससुर से दोनों ही प्रकार के अर्थात संरचनावादी और उत्तर संरचनावादी विद्वान प्रेरित हैं। भाषाविद जो ससुर हुए हैं उनसे चाहे संरचनावादी हो चाहे उत्तर संरचनावादी हो, दोनों ही बहुत ज्यादा प्रेरित हुए हैं। देरिदा एक सीमा के बाद ससुर की मान्यताओं को पलट देता है और एक नई पद्धति का उल्लेख करता है जिसे विनिर्मिति या विखंडन कहा गया है। लेकिन जैक देरिदा नाम के जो विद्वान हुए हैं उन्होंने ससुर की विचारधारा को पूरी तरह पलट दिया है और एक नई पद्धति को जन्म दिया है जिसे हम कहते हैं विखंडनवाद या डिकंस्ट्रक्शन या विनिर्मिति। ससुर दो भाषाओं के भाषिक चिन्हों की प्रकृति को भिन्नतामूलक मानते हैं क्योंकि दोनों के सामाजिक तथ्य भिन्न भिन्न हैं, है ना। जो दो अलग अलग भाषाई समाज हैं उनके जो भाषिक प्रतीक हैं, उनके जो बिंब हैं या भाषिक जो चिन्ह है वो अलग अलग होते हैं। जैसे बंगाली हैं तो उनके अलग भाषिक प्रतीक होंगे, उनकी लिपि अलग होगी। वैसे हिंदी है तो उसकी लिपि अलग होगी, उनके चिन्ह अलग अलग होंगे क्योंकि उनके सामाजिक तथ्य भिन्न भिन्न हैं। दो अलग अलग समाज हैं। उनकी मान्यता है कि कुछ की भाषा में कुछ प्रस्तुत दिखाई देता है, कुछ अप्रस्तुत भी रहता है, और जो अप्रस्तुत या अनुपस्थित है, जो अमूर्त और अदृश्य है, वही भाषा की गहन संरचना या डीप स्ट्रक्चर कही जा सकती है। मतलब उनका कहना क्या है ससुर का कहना क्या है कि कुछ बातें तो हमको दिखाई देती है, जब हम उनकी किताब पढ़ते हैं तो कुछ बातें तो हमको प्रत्यक्ष रूप से पता चल जाता है, और कुछ बातें उसमें अप्रस्तुत होती हैं, अदृश्य होती हैं, अनुपस्थित होती हैं, जो दिखाई नहीं देती हमें। तो जो अमूर्त और अदृश्य है उसे ही भाषा की गहन संरचना या डीप स्ट्रक्चर कहा जा सकता है। मतलब हम जब कोई किताब पढ़ते हैं, कोई कविता पढ़ते हैं या कोई कहानी पढ़ते हैं तो सुपरफिशियली हम ऊपर से उसको समझ लेते हैं, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जो उसमें अदृश्य हैं, जो दिखाई नहीं दे रही हैं, जो छुपी हुई हैं, जिसे इंग्लिश में रीड बिटवीन द लाइंस कहते हैं, तो उसे भाषा की गहन संरचना या डीप स्ट्रक्चर कहा जाता है। अब उत्तर संरचनावाद में पाठ की केंद्रीय स्थिति है। तो उत्तर संरचनावाद क्या है? उसी अदृश्य की खोज करता है जो अगोचर है, जो अदृश्य है, जो अनुपस्थित है, उसको ढूंढ कर लाता है उत्तर संरचनावाद। उत्तर संरचनावाद में पाठ की केंद्रीय स्थिति, पाठ मतलब होता है टेस्ट। जैसे मुंशी प्रेमचंद की एक कहानी है कफन, तो कफन हो गया टेस्ट या पाठ। तो इसमें पाठ की केंद्रीय स्थिति है, लेखक की केंद्रीय स्थिति नहीं है। उत्तर संरचनावाद के अनुसार समीक्षक को भाषा की गहन संरचना में निहित उसी अनुपस्थित या अदृश्य या अमूर्त को खोजना चाहिए। मतलब जो समीक्षक है या जो आलोचक है, जब वह किसी कृति की आलोचना करता है तो उसको उसी अदृश्य और अमूर्त और अगोचर तत्व को ढूंढना चाहिए। और यह खोजने की प्रक्रिया ही ट्रेस है। ट्रेस करना मतलब ढूंढना, उस अदृश्य अगोचर चीज को ढूंढना। इस तरह सारा बल पाठ पर ही दिया जाता है। पाठ पर लेखक पर नहीं बल्कि उसके द्वारा लिखे गए पाठ पर बल दिया जाता है। पाठ टेस्ट की सामान्य और गहन संरचना में ही सब कुछ निहित है, है ना। पाठ की जो संरचना है सामान्य संरचना है जो बाहर से महसूस की जा सकती है, और जो गहन संरचना है जिसको बहुत डेप्थ में जाकर समझना पड़ता है, गहराई पर जाकर, उसमें ही सब कुछ निहित है। समीक्षा पाठ केंद्रित है, मतलब समीक्षा कैसी होती है? पाठ के ऊपर केंद्रित होती है, लेखक के ऊपर केंद्रित नहीं होती। देरिदा ने इसी पाठ के डीकंस्ट्रक्शन या विखंडन की बात कही और डीकंस्ट्रक्टिव विखंडित पाठ की वकालत की, किंतु वह भी पाठ को ही केंद्र में रखकर निर्मित की बात को आगे बढ़ाता है। जैक देरिदा का भी यही कहना है कि पाठ का विखंडन होना चाहिए, पाठ को छोटे-छोटे हिस्सों में बांटकर हमको उसका समझने का प्रयास करना चाहिए, उसकी समीक्षा करने का प्रयास करना चाहिए कि उसकी भाषा कैसी है, उसकी शैली क्या है, है ना, लेखन का तरीका क्या है, उसकी विचारधारा क्या है। छोटे-छोटे हिस्सों में बांटकर अर्थात उसका विखंडन करके हमको उसका समझने का प्रयास करना है। लेकिन इसके बावजूद भी पाठ हमेशा केंद्र में ही रहेगा। मूलतः समीक्षक का काम उपस्थित या पाठ में अनुपस्थित पाठ की तलाश है, जो ट्रेस और डीकंस्ट्रक्शन से संभव होती है। पाठ की गहन संरचना में निहित संवेदना अर्थादि की खोज विखंडन के द्वारा ही संभव है। मतलब हमको किसी पाठ को यदि समझना है, किसी टेस्ट को समझना है, तो हमको पहले उसका विखंडन करना होगा, उसके, उसको छोटे-छोटे भागों में हमको विभाजित करना पड़ेगा। उसके बाद जो हमको दिखाई दे रहा है उसको हम, उसकी हमको तलाश नहीं करनी, वो तो हम ऐसे ही समझ जाएंगे। जो चीजें हमें दिखाई नहीं दे रही हैं लेकिन उसमें छुपी हुई हैं, उसको हमको ढूंढ कर सामने लाना है, उसको ट्रेस करना है। और यह किस, किसके द्वारा संभव है? विखंडन के द्वारा या डीकंस्ट्रक्शन के द्वारा हमको उसको ट्रेस करना है। मतलब पाठ की गहन संरचना में जो निहित उद्देश्य है, जो उसकी भावना है लेखक की, उसको हमको ढूंढकर समझना है और यह विखंडन के द्वारा ही संभव है। तो मतलब पाठ अधिक महत्वपूर्ण है, पाठ की केंद्रीय स्थिति है, भाषा की केंद्रीय स्थिति है उत्तर संरचनावाद में। अब उत्तर संरचनावादी एक विद्वान हुए, अमेरिकी विद्वान पॉल डीमन का मत, इनकी क्या, इनका क्या कहना है? उत्तर संरचनावादी यहाँ विद्वान है पॉल डीमन की मान्यता है कि काव्य पाठ में ही आलोचना निहित रहती है। मतलब हमको आलोचना बाहर से नहीं करनी है, उसके अंदर में ही आलोचना छुपी हुई है काव्य में। आलोचना की पद्धति, उसकी प्रक्रिया, उसके प्रतिमान हमें टेस्ट में खोजने चाहिए कि आलोचना की पद्धति क्या होगी, उसकी प्रक्रिया क्या होगी, उसके प्रतिमान क्या होंगे, नाम्स क्या होंगे, वह वास्तव में हमको उस टेस्ट में ही, उस पाठ में ही, उस कविता में ही खोजना चाहिए। संरचनावाद या उत्तर संरचनावाद पाठ के बाहर किसी प्रतिमान आदर्श सिद्धांत को समीक्षा के लिए पॉल डीमन अनावश्यक और अकारथ मानते हैं। जैसे हम कोई कविता पढ़ रहे हैं, अब उस कविता की हम समीक्षा करते हैं मार्क्सवादी विचारधारा के आधार पर या आधुनिकतावादी विचारधारा के आधार पर, उत्तर आधुनिकतावादी विचारधारा के आधार पर। तो पॉल डीमन का कहना है कि हमको ऐसी किसी भी विचारधारा के आधार पर हमको उस कविता की समीक्षा नहीं करनी है, बल्कि कविता की समीक्षा हमको करनी है उसी कविता के अंदर जो प्रतिमान हमें दिखाई दे रहे हैं, है ना, उस कविता के अंदर जो चीजें हैं उसी के आधार पर हमको उसकी समीक्षा करनी है, बाहर से कोई सिद्धांत या कोई वाद उस पर आरोपित नहीं करना है। आलोचना के मानदंड कृति की संरचना में ही विद्यमान रहते हैं। मतलब आलोचना के मापदंड या नाम उस कृति के अंदर ही विद्यमान रहते हैं, बाहर से हमको आरोपित नहीं करना है। डीमन यह मानते हैं कि कविता की संरचना में ऐसे तत्व निहित रहते हैं जिन्हें कवि स्वयं नहीं जानता और वे तत्व संरचना के विश्लेषण के माध्यम से पाठक द्वारा ग्रहण किए जा सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कवि ने कविता लिख दी, कवि बहुत भावुक हो गया, कवि ने कविता लिख दी, लेकिन कुछ ऐसी भी चीजें संरचना के तत्व में निहित होते हैं जिसको पाठक विश्लेषण के द्वारा समझ सकता है। जैसे निराला के राम की शक्ति पूजा है, तो निराला के राम की शक्ति पूजा में निराला ने अपने मन की व्यथा को भी अभिव्यक्त किया है, लेकिन जब एक पाठक उसको पढ़ता है और उसकी समीक्षा करता है तो वह अपनी तरह से उसकी समीक्षा करता है और कुछ ऐसी चीजें भी उजागर कर देता है जो कि कवि स्वयं नहीं जानता। तो आलोचक और समीक्षक का काम क्या है? जो अदृश्य है, जो अमूर्त है, तो वह रचना की गहन संरचना में जाकर उसको व्याख्या करना, उसकी आलोचना करना पाठक या समीक्षक का काम है। तो यह उत्तर संरचनावाद में पॉल डीमन का मत है।
अब उत्तर संरचनावादी विद्वान जैक दरिदा का क्या मत है यह देखते हैं। दरिदा के विखंडन में संरचनावाद से साम्य भी है और वैषम्य भी, मतलब संरचनावाद से इनकी समानता भी है और असमानता भी है। दरिदा संरचनावाद के विरोधी नहीं है, वरन उत्तर संरचनावादी है। भले ही जैक दरिदा संरचनावाद के विरोधी नहीं है, लेकिन वे वास्तव में क्या है, उत्तर संरचनावादी हैं। उत्तर संरचनावाद को इन्होंने समर्थन दिया है। संरचनावाद से वे इस बिंदु पर सहमत हैं कि लेखन लेखक के उद्देश्य से हमेशा अनुशासित और परिचालित नहीं होता, इसलिए वह स्वतंत्र होता है। मतलब उनका कहना है जो लेखन है वह हमेशा लेखक के उद्देश्य से संचालित नहीं होगा, बल्कि लेखन लेखक से हमेशा स्वतंत्र होता है, इसलिए वह स्वतंत्र, अर्थात पाठ की सत्ता लेखक से स्वतंत्र होती है, अर्थात पाठ का अर्थ पाठ की संरचना से जुड़ा होता है, बाहर से आरोपित नहीं होता। मतलब लेखक जो कि लेखन लेख लेखन लिख देता है, जो लेखक होता है वह कभी कोई लेख लिखता है, कोई कहानी लिखता है, कोई उपन्यास लिखता है, लिखने के बाद वह अलग हो जाता है, उसकी भूमिका अलग हो जाती है, मतलब वह पाठ एक स्वतंत्र पाठ बन जाता है। इसलिए जो पाठ का अर्थ है वह पाठ की संरचना से जुड़ा होता है, बाहर से उस पर कोई अर्थ आरोपित नहीं होता। इस तरह आलोचना बाहरी कारणों, सिद्धांतों, मत मतांतरों, धर्म, दर्शन, समाज आदि की अवधारणाओं से प्रेरित नहीं होती, बल्कि पाठ के अंदर से ही संबंधित कार्य है। और जब संरचना स्वयं की भाषा में ही कैद नहीं रहती, विखंडित होकर अनेकार्थता का द्योतन करती है, तब वह विखंडन विखंडन है। उनके कहने का मतलब यह है, किसी पाठ की आलोचना उसकी संरचना में निहित तत्वों के आधार पर की जानी चाहिए, बाहर से उस पर कोई भी वाद या कोई भी विचारधारा आरोपित नहीं की जानी चाहिए। जैसे गोदान है, अब गोदान को आप आदर्शोन्मुख यथार्थवाद के आधार पर विवेचना करेंगे या फिर आप मार्क्सवादी विचारधारा के आधार पर गोदान की आलोचना करेंगे, तो यह हमें नहीं करना है। यह कहना है दरिदा का। हमको उसकी आलोचना कैसे करनी है? उस विखंडन के आधार पर, उसे छोटे छोटे भागों में बांटकर, उसकी स्वयं की भाषा के आधार पर, उसके स्वयं की शैली के आधार पर हमको गोदान की विवेचना करनी है। और इसीलिए हर पाठक उसके अपने अपने आधार पर उसको समझता है और हर आलोचक उसको अपने अपने आधार पर उसकी समीक्षा करता है। और यही क्या है, बार बार उसके नए अर्थ उभर कर आते हैं और यही विखंडन है। विज्ञान और साहित्य में यही फर्क है कि जहां विज्ञान को प्रमाणित करने के लिए बाहरी तत्वों की खोज करनी पड़ती है, वहीं साहित्य का प्रमाण स्वयं साहित्य का पाठ होता है। मतलब किसी साइंटिफिक चीजों को हम, वैज्ञानिक चीजों को हमको क्या है, सिद्ध करना पड़ता है बाहरी वातावरण के आधार पर, बाहरी तत्वों के आधार पर। लेकिन साहित्य क्या है, साहित्य स्वयं को ही प्रमाणित करता है, उसके पाठ में ही उसका प्रमाण निहित है। वस्तुतः संरचनावाद और उत्तर संरचनावाद ने अनिर्मितिवाद या विखंडनवाद साहित्य समीक्षा सिद्धांतों की पूर्व निर्मित रास्तों को पूरी तरह से नकार दिया। मतलब पहले की जो विचारधाराएं थी, जो समीक्षा सिद्धांत था, उसको पूरी तरह से इन्होंने नकार दिया। विलोमों मतलब विपरीत या विरोधी तत्वों के सहारे पाठ विश्लेषण पर बल दिया जाता है, जैसे कि किसी विचार या तत्व की उपस्थिति और अनुपस्थिति, वाचन और लेखन, शब्द और अलंकार, दर्शन और साहित्य, प्रमुख केंद्र और उपकेंद्र आदि। एक ही टेस्ट टेस्ट की इन बिंदुओं के आधार पर की गई समीक्षा विखंडन का कर्म है। विखंडन क्या करता है? दो विरोधी तत्वों के आधार पर किसी किसी कृति की आलोचना करता है, उसकी समीक्षा करता है, है ना, दो विरोधी तत्वों के द्वारा साथ साथ। यह पाठ में निहित भीतर बाहर के विलोमों की परख करता है। मतलब पाठ के अंदर कौन कौन सी चीजें हैं जो एक दूसरे के विपरीत हैं और पाठ के बाहर क्या है, कौन सी चीजें हैं जो इसके समर्थन में भी हैं, जो इसके समर्थन में नहीं है, इसकी परख करता है। विखंडनवाद के अनुसार एक ही पाठ की दो व्याख्याएं हो सकती है और अनेक भी। मतलब विखंडनवाद के आधार पर जितने भी समीक्षक होंगे, जितने भी आलोचक होंगे, जितने भी पाठक होंगे, वो अपने अपने ढंग से टेस्ट को समझेंगे, पाठ को समझेंगे और उसकी समीक्षा करेंगे। इस प्रकार किसी भी कृति की दो या दो से अधिक आलोचना हो सकती है, व्याख्या हो सकती है। सत्य का अनुसंधान मात्र देवताओं और दार्शनिक धारणाओं में नहीं, पागलों, दलितों, स्त्रियों और पशुओं में भी हो सकता है। मतलब सत्य की खोज केवल हम देवताओं और दार्शनिक धारणाओं में नहीं कर सकते, बल्कि सत्य की खोज पागलों में भी, दलितों में भी, स्त्री और पशुओं में भी कहीं भी किया जा सकता है। हर चीज के दो अर्थ हो सकते हैं या दो से अधिक भी अर्थ हो सकते हैं। अर्थ का निर्णायक अब लेखक नहीं, पाठ का पाठक है और उसे पढ़ने की पद्धति है, क्योंकि लेखक जो है पाठ को लिखने के बाद पाठ से अलग हो जाता है। अब उसके अर्थ निर्धारण का जो कार्य है वह पाठक करता है या समीक्षक या आलोचक करता है, और पाठक के पढ़ने की पद्धति या फिर आलोचक के पढ़ने की पद्धति के आधार पर उसका अर्थ का निर्धारण होता है। मतलब उसमें पहले से कोई अर्थ नहीं होता। उत्तर संरचनावाद और स्त्री पाठ। उत्तर संरचनावाद और स्त्री पाठ का क्या संबंध है? उत्तर संरचनावाद ने स्त्री पाठ पर भी बल दिया है। अब देखते हैं स्त्री पाठ क्या है। स्त्री पाठ से अभिप्राय है किसी पाठ को औरत की तरह पढ़ना, किसी महिला के दृष्टिकोण से किसी कहानी या किसी उपन्यास या किसी कविता को पढ़ना। इस पुरुष प्रधान समाज में साहित्यिक पाठ को अब तक पुरुषवादी मनोवृत्ति से ही पढ़ा जाता रहा है, अब स्त्रीवादी दृष्टि से पढ़ने पर बल दिया बल दिया गया। तो उत्तर संरचनावाद ने किसी कृति को एक महिला के दृष्टिकोण से पढ़ने पर बल दिया, क्योंकि पहले जितने भी लेख लिखे जाते थे उसमें पुरुषवादी भावनाओं की का वर्चस्व था, पुरुषों के दृष्टिकोण से लिखा जाता था, पुरुषों के दृष्टिकोण से पढ़ा जाता था। लेकिन अब स्त्री पाठ को महत्व दिया गया। विखंडन का स्रोत पाठ में है और पाठ को पढ़ने की रणनीति में है। मतलब विखंडन का मूल स्रोत कहाँ पर है? पाठ में है, टेस्ट में, और पाठ को पढ़ने की रणनीति में कि हम पुरुषवादी दृष्टिकोण से किसी पाठ को पढ़ रहे हैं या फिर स्त्रीवादी दृष्टिकोण से हम पाठ को पढ़ रहे हैं।
उत्तर संरचनावादी औरत के पाठ ने मर्द लेखक के उद्देश्य की पूर्ति के लिए और मर्द पाठक को ध्यान में रखकर लिखे जाने वाले पाठ की अवधारणा को समाप्त कर दिया है। उत्तर संरचनावाद की यह एक अत्यंत महत्वपूर्ण विशेषता है। पहले जो भी पाठ लिखे जाते थे लेखक के द्वारा, वह पुरुषों को ध्यान में रखकर पुरुषवादी मानसिकता के द्वारा लिखे जाते थे, लेकिन उत्तर संरचनावाद ने इसको पूरी तरह से नकार दिया, इसको खारिज कर दिया और उन्होंने नई स्थापना दी कि किसी भी पाठ को स्त्री, एक स्त्री के दृष्टिकोण से कैसे पढ़ा जाना चाहिए। यहाँ लिंग भेद को प्रखर किया गया और स्त्री पाठ अर्थात औरत की दृष्टि से पाठ के पढ़ने की रणनीति पर बल दिया गया है। पाठ से अर्थ अर्जित किया जाता है। अब तक अर्थार्जन मर्दवादी दृष्टि से था, अब क्रम उलट गया था। पहले जो पाठ का जो अर्थ निर्धारण किया जाता था वह मर्दवादी दृष्टिकोण से, पुरुषवादी दृष्टिकोण से किसी पाठ के अर्थ का निर्धारण किया जाता था, लेकिन अब यह क्रम उलट गया है। अब स्त्री पाठ पर बल दिया जाने लगा है। तो यह उत्तर संरचनावाद के कारण यह वो हो पाया, सफल हो पाया है। उत्तर संरचनावादी समीक्षा का स्त्रीवादी समीक्षा रूप एक महत्वपूर्ण घटक है। मतलब एक महिला कैसे किसी कृति की समीक्षा करेगी। एलेन सुआल्टर नाम के विद्वान हुए, उन्होंने कहा है टुवर्ड्स अ फेमिनिस्ट पोएटिक्स में कहा है कि एक स्त्री के रूप में पढ़ना, फेमिनिस्ट रीडिंग पाठ में निहित सेक्स की या यौनवादी संरचना की सार्थकता को स्पष्ट करता है। पुरुष प्रधान समीक्षा को स्त्रीवादी दृष्टि से पलटने का उपक्रम विखंडन है। मतलब यह यही प्रक्रिया विखंडन की प्रक्रिया कहलाती है कि जिन चीजों को पहले एक पुरुषवादी दृष्टिकोण से पढ़ा जाता था, अब उसको स्त्रीवादी दृष्टिकोण से पढ़ा जाता है। एक स्त्रीवादी समीक्षक दृष्टिकोण से उसकी समीक्षा की जाती है और यही उपक्रम, यही कार्य क्या है, विखंडन है। वस्तुतः देरिदा का विखंडन इतिहास, मानवशास्त्र, दर्शन आदि सभी अनुशासनों के पाठ पर लागू होता है। देरिदा का जो विखंडनवाद है, जो थ्योरी ऑफ डिकंस्ट्रक्शन है, वह इतिहास पर, मानव शास्त्र पर, एंथ्रोपोलॉजी पर, फिलॉसफी पर, सभी सब्जेक्ट्स पर लागू होता है, अनुशासन के पाठों पर लागू होता है, स्ट्रीम पर लागू होता है। इतिहास के महावृत्तांत पाठ ही हैं। इतिहास के महावृत्तांत जैसे कि हमारे महाभारत हैं, रामायण हैं, यह सभी पाठ ही हैं, रामचरितमानस है, ये सब टेस्ट हैं या पाठ हैं। उन्हें विखंडित करके ये समझा जा सकता है। उनके विखंडन के माध्यम से ही हम उसको समझ सकते हैं कि उसकी भाषा क्या है, उसकी शैली क्या है, है ना, और विभिन्न क्या क्या तत्व हैं उसमें निहित हैं। हर पाठ का अर्थ और पाठक अनुभव पृथक होता है। यहीं से अर्थ की अनेकार्थ की अनेकार्थता की अनुभूति होती है। मतलब हर पाठ का अर्थ, मतलब जितने भी पाठ है, जैसे रामचरितमानस को एक व्यक्ति पढ़ेगा तो अपने हिसाब से समझेगा और दूसरा व्यक्ति पढ़ेगा अपने हिसाब से समझेगा। मतलब हर पाठक का अनुभव अलग अलग होता है और यहीं से अर्थ की अनेकार्थता की अनुभूति होती है। मतलब गोस्वामी तुलसीदास की कोई पंक्ति है तो एक जो पाठक है वो अपने हिसाब से उसका अर्थ लगाएगा, दूसरा पाठक अपने हिसाब से अर्थ लगाएगा और एक उसका मूल अर्थ होगा। तो यहीं से अनेकार्थता की अनुभूति होती है। मतलब किसी भी बात या किसी भी पंक्ति के किसी भी शब्द के अलग अलग अर्थ होते हैं, यह विखंडन है। अब उत्तर संरचनावाद का विखंडनवाद से क्या संबंध है देखते हैं।
वस्तुतः विखंडन पाठ को और लेखन को नए ढंग से समझने की प्रक्रिया है। विखंडनवाद कोई नया सिद्धांत नहीं है, यह न कोई स्थापित सिद्धांत है, न कोई पूर्व निर्धारित विमर्श का विषय। यह विध्वंस भी नहीं है, विध्वंस मतलब नष्ट करना, पाठ की तात्कालिक समझ है। विखंडनवाद क्या है वास्तव में? पाठ को समझना, नए तरीके से समझना। विखंडन के अनुसार प्रत्येक पाठ पढ़ने पर एक अधूरा पाठ होता है, अर्थात पढ़ने पर पूरे अर्थ का द्योतन नहीं करता। मतलब यदि एक बार आप किसी पाठ को पढ़ते हैं तो उस पूरे अर्थ को नहीं, एक ही बार में नहीं समझ सकते। यह एक प्रकार का पूर्ण पठन पाठन, complete reading of a text नहीं, वरन एक गलत पठन, मिस रीडिंग है। अतः हर बार पढ़ने पर वह नया होता है और नए अर्थों को उद्घाटित करता है। मतलब जितनी बार आप किसी पर, आ, किसी टेक्स्ट को पढ़ते हैं उतनी बार आपको नए नए अर्थ आपको प्राप्त होते हैं। मतलब इसकी प्रकृति उस बेताल की प्रकृति है जो हर बार नई कहानी कहता है और हर बार नए प्रश्न पूछता है। आपने देखा होगा विक्रम बेताल कि वह विक्रमादित्य को हर बार नए नई कहानी सुनाता है और हर बार नए प्रश्न पूछता है। ठीक वैसे ही किसी पाठ को आप जितने बार पढ़ेंगे उतनी बार आपको नए नए अर्थ उससे उससे द्योतित होगा, नए अर्थ उद्घाटित होंगे। मतलब कोई भी पाठ का पठन फाइनल नहीं है, पाठ का कोई पठन स्थायी और अंतिम नहीं होता, वरन तात्कालिक होता है। मतलब क्षणिक होता है, तात्कालिक होता है, उस समय हम उसको पढ़कर समझ जाते हैं। विखंडन की प्रक्रिया पाठ के दोहराने, बिखराने, क्रम उलटने और कई बार प्रतिरोपण द्वारा संपन्न की जाती है। विखंडन की प्रक्रिया कैसे संपन्न होती है? हम बार बार पाठ को दोहराते हैं, बार बार उल्टे क्रम से पढ़ते हैं और कई बार बाहर से हम उस पर कोई अर्थ आरोपित करते हैं। इस तरह देरीदा पाठ या टेस्ट के बाहर कुछ नहीं मानते और सिद्धांतवादी समीक्षा को नकारते हैं। इस तरह जो देरीदा हैं उनका कहना है कि सब कुछ पाठ के अंदर, टेक्स्ट के अंदर निहित है, बाहर से कुछ भर कोई भी सिद्धांत उस पर आरोपित नहीं किया जा सकता, किसी भी सिद्धांत के आधार पर समीक्षा नहीं की जानी चाहिए। उत्तर संरचनावाद में लेखक और टेक्स्ट पाठ का अलगाव। अब उत्तर संरचनावाद ने लेखक और पाठक को पूरी तरह से अलग कर दिया है, उनमें अलगाव कर दिया है। उत्तर संरचनावाद ने लेखक को टेक्स्ट या पाठ से अलग कर दिया है, जैसे मुंशी प्रेमचंद को गोदान से पूरी तरह अलग कर दिया गया है। रोला बार्थ का एक चर्चित लेख है लेखक की मृत्यु, the death of the author. Roland Barthes ने, बार्थ ने एक लेख लिखा था डेथ ऑफ द ऑथर, मतलब लेखक की मृत्यु हो चुकी है, मतलब लेखक पाठ से पूरी तरह अलग हो चुका है। रोला बार्थ का कहना है कि कई बार हमें ऐसी टेस्ट मिलती है जिसके रचयिता को हम नहीं जानते, और जब ऐसे पाठ को हम अर्थ देते हैं अथवा पाठगत सत्य का संधान करते हैं तो वह पाठक या आलोचक का सत्य होता है। मतलब हमको यदि कोई किताब मिली जिसके लेखक के बारे में हमको पता नहीं है कि इस किताब को किसने लिखा है, तब जब हम उसको पढ़ते हैं और जब उसको समझते हैं तो उससे हमें जो सत्य प्राप्त होता है, जो अर्थ प्राप्त होता है, वह वास्तव में पाठक या आलोचक का सत्य होता है, पाठक या आलोचक का अर्थ होता है। मतलब उस लेखक का अर्थ नहीं होता बल्कि पाठक का होता है, जो स्वयं उस पर आरोपित करता है। पाठ के अंतः साक्ष्य से ही हम लेखक के संबंध में जान सकते हैं, मतलब उस पाठ का गहन अध्ययन करके ही हम लेखक के बारे में जान सकते हैं। अतः यदि महत्वपूर्ण है तो सिर्फ पाठ, मतलब पाठ अधिक महत्वपूर्ण है, लेखक महत्वपूर्ण नहीं है। पाठक या आलोचक अलग अलग दृष्टि दृष्टियों से अपने अपने सत्य सत्य या निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। मतलब किसी पाठ को पढ़कर, किसी टेक्स्ट को पढ़कर पाठक या फिर आलोचक अपने अपने दृष्टिकोण से सत्य का संधान करते हैं और निष्कर्ष तक पहुंचते हैं। उत्तर संरचनावाद में पाठ के उन स्थलों का बड़ा महत्व होता है जिनसे पाठक या आलोचक पूर्णतः अनभिज्ञ होता है। इन्हें अज्ञात स्थल, ब्लाइंड स्पॉट कहा जाता है। क्योंकि इन स्थलों को बार बार पढ़ने से हर बार नए अर्थों का संधान होता है, इसलिए उत्तर संरचनावादियों के लिए ये पाठ के अत्यंत महत्वपूर्ण अंश होते हैं। मतलब कुछ बातों को तो पाठक या समीक्षक पढ़कर समझ जाता है, परंतु कई जगह ऐसा होता है कि कई जगह वो समझ ही नहीं पाता है ना। तो ऐसे जो अज्ञात स्थल होते हैं, ऐसी जो बातें जिन्हें वह समझ नहीं पाता है, उसका उत्तर संरचनावाद में अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। और उत्तर संरचनावादियों का उद्देश्य होता है कि उन्हें अज्ञात या अदृश्य या अगोचर अर्थ को यहाँ पर लाकर आरोपित करना, अर्थ का संधान करना, यह होता है। अब उस संहार में हम देखते हैं उत्तर संरचनावादी विमर्श शुद्ध वस्तुनिष्ठ विषय वस्तु से संबंधित विमर्श है। मतलब उत्तर संरचनावादी विमर्श विषय वस्तु या कंटेंट को अधिक महत्वपूर्ण स्थान देता है, टेक्स्ट को अधिक महत्वपूर्ण स्थान देता है। इसमें वैयक्तिकता के लिए गुंजाइश बहुत कम है, मतलब लेखक या कवि के लिए यहाँ पर गुंजाइश बहुत ही कम है। उसकी जो इंडिविजुअलिटी होती है, उसका जो व्यक्तित्व होता है, उसको यहाँ पर कोई महत्व नहीं दिया जाता। यहाँ पर केवल टेक्स्ट या पाठ या उसकी संरचना को महत्व दिया जाता है। इस तरह उत्तर संरचनावाद संरचनावाद का ना तो नया संस्करण है और न, न पूर्णता विरोधी मतवाद। मतलब उत्तर संरचनावाद संरचनावाद का कोई नया संस्करण नहीं है, बल्कि उसके आगे की स्थिति है और यह उसका विरोध भी नहीं है। देरिदा ने अपने ग्रंथ ऑफ ग्रामेटोलॉजी में विखंडन के जो तीन सूत्र दिए हैं, डिफरेंस मतलब भिन्नता या विलंबन या स्थगन, ट्रेस मतलब निशान या चिन्ह, और आर्क राइटिंग मतलब आद्य लेखन या मूल लेखन। तो देरिदा ने विखंडन के तीन सूत्र दिए हैं अपने किताब में, difference, trace and arch writing. इनमें से प्रथम दो डिफरेंस और ट्रेस साहित्य की भाषा संरचना तथा तीसरा अनकहे अनजान की तलाश से संबंध है। मतलब जो डिफरेंस और ट्रेस क्या है, वो भाषा की संरचना से संबंधित है, और तीसरा क्या है, है ना, डिफरेंस और और जो तीसरा है आर्क राइटिंग, आद्य लेखन या मूल लेखन, यह अनजाने या अनजान की तलाश से संबंधित है। वस्तुतः प्रथम में एक ही शब्द पदबंध के दो भिन्न अर्थ ग्रहण किए जा सकते हैं, अतः प्रामाणिक अर्थ स्थगित या विलंबित होता है। पहला जो डिफरेंस है, मतलब आपने किसी टेस्ट को पढ़ा तो एक बार आप उसका एक, एक अर्थ ग्रहण करते हैं, दोबारा पढ़ते हैं तो आपको कुछ नया अर्थ उस पर द्योतित होता है। मतलब बार बार पढ़ते हैं तो बार बार नए अर्थ मिलते हैं। इससे एक ही शब्द या पदबंध के आपको अलग अलग अर्थ मिलते हैं, आप अलग अलग अर्थ ग्रहण करते हैं। अतः प्रमाणिक अर्थ स्थगित या विलंबित होता रहता है। तो वास्तव में जो उसका मूल अर्थ है, जो प्रमाणिक अर्थ है, यह वह तो स्थगित हो जाता है या फिर विलंबित हो जाता है। मतलब आप उसको तुरंत पहचान नहीं पाते, तुरंत समझ नहीं पाते कि वास्तव में इसका मूल अर्थ यह है। ट्रेस चिन्ह या प्रतीक भी हो सकते हैं और आर्क राइटिंग उस मूलार्थ की तलाश है। ट्रेस या चिन्ह मतलब क्या था? ट्रेस करना मतलब उसका तलाश करना कहाँ पर है, और आर्क राइटिंग क्या होता है? उस मूल अर्थ की तलाश है, प्रामाणिक अर्थ की तलाश है जिसे अब तक नहीं खोजा गया। ट्रेस करना मतलब उस प्रक्रिया का, ट्रेस करना मतलब खोजने की प्रक्रिया। वस्तुतः उत्तर संरचनावाद उत्तर आधुनिकतावाद से संबंधित एक अवधारणा या विचार माना जा सकता है। वास्तव में जो उत्तर संरचनावाद है वह उत्तर आधुनिकतावाद से संबंधित विचारधारा है। यह एक बौद्धिक विमर्श अथवा भाषिक दर्शन की नवीन दृष्टि है। मतलब यह बौद्धिक विचार विमर्श का विषय है तथा भाषाई भाषा विज्ञान से संबंधित जो दर्शन है, जो फिलॉसफी है, उसको समझने की एक नवीन दृष्टि है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि उत्तर संरचनावाद मुख्य रूप से टेस्ट या पाठ पर अधिक बल देता है और उसके जो अज्ञात स्थल है जिसे अभी तक समझा नहीं गया है उसको ट्रेस करने, उसके खोजने की प्रक्रिया पर अधिक बल देता है। वह स्त्री पाठ पर बल देता है, वह भाषा पर बल देता है, भाषा की संरचना पर बल देता है, है ना। वह लेखक या कवि पर बल नहीं देता, उसे महत्वपूर्ण प्रदान नहीं करता। तो निश्चित रूप से आप उत्तर संरचनावाद की इस अवधारणा से परिचित हो चुके होंगे। और ये जो मेरा जो आज का जो लेक्चर है उसका जो पीडीएफ फाइल है आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि मेरा आज का एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। साथ ही यदि मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।